समकालीन विश्व राजनीति में हमारा आज का पर्यावरणीय प्रकरण है पृथ्वी सम्मेलन, जो कि वर्ष उन्नीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की पहल पर आयोजित किया गया था। यह पर्यावरण और विकास की समस्या को लेकर एक सम्मेलन था। यह ब्राज़ील में हुआ था। इसमें विकसित और विकासशील देशों ने प्रतिभाग किया और पर्यावरण को किस तरह से बचाया जा सकता है, इसके लिए कार्य योजना तैयार की गई थी। पृथ्वी सम्मेलन ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पर्यावरण और विकास की समस्या को लेकर एक सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसमें लगभग 170 देशों के प्रतिनिधियों, स्वयंसेवी संस्थाओं और कई बहुराष्ट्रीय निगमों ने प्रतिभाग किया था। इस सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन या रियो सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। इस सम्मेलन की जो प्रमुख बातें हैं वो इस प्रकार हैं। सम्मेलन में विश्व के विकसित और विकासशील देशों के प्रतिभागियों ने पर्यावरण को लेकर बढ़ रही समस्याओं पर चिंता व्यक्त की। इस सम्मेलन में यह देखा गया कि उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध के देशों की समस्याओं में अंतर आया। उत्तरी गोलार्ध यानी कि विकसित देशों ने ओजोन परत और वैश्विक तापमान वृद्धि को लेकर अपनी समस्या रखी। वहीं दक्षिणी गोलार्ध अर्थात विकासशील देशों ने अपनी चिंता का विषय आर्थिक विकास तथा पर्यावरण प्रबंधन को बताया और इसमें विकसित देशों से सहयोग की अपेक्षा की। पांचवा बिंदु जो आया वह जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता और वानिकी से संबंधित था। इसमें कुछ नियमाचार भी इसमें बनाए गए। छठा था एजेंडा 21 यानी कि 21वीं सदी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना को तैयार करना ताकि हम विकास के कौन से तरीके अपना सकते हैं, उसके लिए एजेंडा 21 बनाया गया। एजेंडा 21 के तहत सतत विकास या टिकाऊ विकास की पहल की गई, यानी कि हम आर्थिक विकास भी करें, आर्थिक वृद्धि भी करें, लेकिन उसके साथ हमें यह भी ध्यान देना चाहिए कि हमारा विकास सतत हो, टिकाऊ हो। जब हम सतत विकास या टिकाऊ विकास की बात करते हैं, एक ऐसे विकास से इसकी परिभाषा बनती है जिसमें संसाधनों का इस प्रकार प्रयोग किया जाए कि पर्यावरण को कम से कम नुकसान हो और संसाधनों को आने वाली पीढ़ी के लिए सुरक्षित भी रखा जा सके, यानी कि विकास हो लेकिन उसके साथ विनाश ना हो। विकास के लिए हमें संसाधनों को सोच समझकर उपयोग में लाना चाहिए और अपने संसाधनों का इस तरह से प्रयोग करना चाहिए ताकि हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए ये संसाधन सुरक्षित रह सकें। इस सम्मेलन में विश्व बंधुत्व की भावना भी देखी गई। विश्व बंधुत्व की भावना के द्वारा वैश्विक साझी संपदा, धरती के पारिस्थितिकी तंत्र की अखंडता, गुणवत्ता की बहाली और सुरक्षा और संरक्षण के लिए सहमत बनी।
अर्थात जो हमारी साझी संपदा है उसको हम कैसे बचा सकते हैं, जो धरती पर यानी कि पृथ्वी पर पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोसिस्टम है, वह अखंड रहना चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का विभाजन ना हो और पर्यावरण की गुणवत्ता की बहाली हो, उसका, उसकी सुरक्षा हो, उसका संरक्षण हो, इसके लिए वैश्विक स्तर पर सहमत बनी। सम्मेलन में इस बात पर भी सहमत बनी कि पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने में सब देशों की भूमिकाएँ अलग-अलग हैं, अतः इसे बचाने के लिए सब देशों की साझी लेकिन अलग-अलग ज़िम्मेदारी होगी। इससे यह स्पष्ट होता है कि विकसित देशों की वैश्विक तापमान वृद्धि, ओजोन परत का ह्रास और अन्य जो पर्यावरणीय समस्याएँ हैं उनको लेकर उनकी अधिक भूमिका है। अर्थात विकसित देशों ने पर्यावरण को अधिक नुकसान पहुँचाया है और विकासशील देशों ने पर्यावरण को कम नुकसान पहुँचाया है। यह बात सम्मेलन में कही गई। आज के प्रकरण में हमने पृथ्वी सम्मेलन यानी कि जिसे हम रियो सम्मेलन भी कहते हैं का अध्ययन किया और यह देखा कि ब्राजील में जो यह सम्मेलन हुआ था उसमें किस प्रकार पर्यावरण और विकास की बात की गई कि पर्यावरण से संबंधित जो समस्याएँ हैं उनका निदान ढूंढा जाए, विकास की समस्याओं को ढूंढा जाए ताकि विकास किया जाए और विकसित और विकासशील देशों ने मिलकर पर्यावरण को, को लेकर जो समस्याएँ आ रही थी उस पर चिंता व्यक्त की। कहीं ना कहीं सभी देश सक्रिय दिखाए गए कि हमें पर्यावरण को बचाना है और जब हम पर्यावरण को बचाएँगे तभी हमारा जीवन भी बचा रहेगा। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध के देशों की समस्याओं में हालाँकि अंतर देखा गया, लेकिन जब वैश्विक पर्यावरण को बचाने की बात आई तो दोनों ही देशों ने यानी कि उत्तरी गोलार्ध के देशों ने और दक्षिणी गोलार्ध के देशों ने सहमत व्यक्त की। विकसित देशों ने ओजोन परत और वैश्विक तापमान वृद्धि को लेकर अपनी समस्या को व्यक्त किया और कहा कि ये दो बहुत घातक हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध के देशों ने अपने विकास को लेकर कि कैसे उनके वहाँ आर्थिक विकास हो और पर्यावरण का भी प्रबंधन हो, इसके लिए विकसित देशों से सहयोग की अपेक्षा भी की। वहीं जलवायु परिवर्तन और जैव विविधता और वानिकी के लिए कुछ नए नियम यानी कि नियमाचार भी बनाए गए एजेंडा 21 के तहत कि हम 21वीं सदी में प्रवेश करने वाले हैं और 21वीं सदी में हमको अपने पर्यावरण संरक्षण के लिए किस तरह की कार्य योजना बनानी चाहिए ताकि हमारा विकास भी हो सके और हम पर्यावरण को संरक्षित भी कर सकें। अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु था वो था एजेंडा 21 का था कि एजेंडा 21 में एक सतत विकास की परिकल्पना की गई कि सतत विकास हो यानी कि संसाधनों का सदुपयोग हो और पर्यावरण का कम से कम नुकसान हो, हमें अपनी आने वाली पीढ़ी को भी सुरक्षित रखना चाहिए। फिर बात हुई विश्व बंधुत्व की भावना के द्वारा कैसे हम वैश्विक साझी संपदा, धरती की पारिस्थितिकी तंत्र की अखंडता और गुणवत्ता की बहाली की जाए और पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण संरक्षण पर सहमत बने।
सम्मेलन में इस बात को स्वीकार किया गया कि पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने में जो देशों की भूमिकाएँ हैं वो अलग अलग हैं, यानी कि विकसित देशों की भूमिकाएँ ज़्यादा हैं और विकासशील देशों की कम है। अतः इसे बचाने के लिए भी विकसित देशों को आगे आना चाहिए, उनकी भूमिका अधिक है और विकासशील देशों की उनसे कम है। आज के इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, पृथ्वी सम्मेलन कब और किस देश में हुआ? पृथ्वी सम्मेलन वर्ष उन्नीस में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में हुआ। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी सम्मेलन में विकसित और विकासशील देशों में किन मुद्दों को लेकर सहमत बनी, समझाइए। तीसरा प्रश्न है, एजेंडा 21 क्या है? चौथा प्रश्न है, एजेंडा 21 के तहत सतत विकास की अवधारणा को समझाइए। पांचवा प्रश्न है, पर्यावरण को लेकर विकसित और विकासशील देशों की समस्याएँ क्या हैं? छठा प्रश्न है, साझी संपदा से क्या अभिप्राय है? सातवां प्रश्न है, साझी ज़िम्मेदारी लेकिन अलग अलग भूमिकाएँ की अवधारणा को समझाइए। आज के प्रकरण में हमने पृथ्वी सम्मेलन यानी कि रियो सम्मेलन का अध्ययन किया। आज के प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।